Hello everyone, this is Archana and once again welcome back to our YouTube channel. तो आज मैं आपके साथ evening snacks की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। जैसा कि टाइटल से आप सभी को पता चल ही गया होगा कि आज मैं आपके साथ Veg Cutlet की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसे बनाना काफ़ी आसान है। तो ज़्यादा बात ना करते हुए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाइएगा। बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलती रहे। तो चलिए फटाफट से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, सबसे पहले हम कटलेट को कोट करने के लिए ब्रेड क्रम्ब बनाकर रेडी करेंगे। आप चाहें तो उसे बाज़ार से भी ख़रीद सकते हैं। तो यहाँ मैंने तवे पर गैस ऑन करके मीडियम फ्लेम पर ब्रेड को अच्छी तरह से सेक लिया है। जैसे ब्रेड हमारा अच्छी तरह से करारी हो जाएगी, हम उसे ग्राइंडर में डाल कर डालकर उसका अच्छा सा पाउडर बनाकर रेडी कर लेंगे। अगर आप ब्रेड को डायरेक्ट पीस कर रेडी कर रहे हैं तो पीसने के बाद हम उसे हल्का सा रोस्ट कर लेंगे ताकि ब्रेड का जो भी मॉइस्चर है वो ख़त्म हो जाए और उसके बाद हम उसे यूज कर सकते हैं। तो यहाँ ब्रेड क्रम्ब बनकर बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो इसे रखते हैं साइड में और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ हम बनाएंगे सलेरी। मैदे का एक घोल रेडी करेंगे जिसमें कि हम कटलेट को कोट करेंगे। तो इसके लिए मैंने यहाँ तीन बड़े चम्मच मैदे ले लिए हैं और इसमें पानी, हल्का पानी डालकर हम इसका घोल बनाकर रेडी कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें हल्का सा नमक भी ऐड कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ पे नमक ऐड नहीं किया, मैंने सिर्फ मैदे का घोल रेडी किया है। तो घोल भी बिल्कुल इस ना तो ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए ना बहुत पतला होना चाहिए। तो घोल भी हमारा रेडी हो चुका है। तो इसे रखते हैं साइड में। और अब गैस ऑन करके मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें डाल दिया है दो बड़े चम्मच के करीब तेल। तेल डालने के बाद अब हम इसमें डाल देंगे सबसे पहले हींग। थोड़ा सा हींग ऑप्शनल है, आप इसे अवॉइड भी कर सकते हैं। और इसके बाद हम डाल देंगे सब्जियां। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा बीन्स लिया है, गाजर लिया है, इसके साथ ही ले लिया है शिमला मिर्च। सभी को मैंने बारीक बारीक काटा है। और यहाँ ऐड करेंगे थोड़ा सा बॉईल किया हुआ कॉर्न। इन सबको एक मिनट के लिए भूनेंगे। इसके साथ ही मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बॉईल किया हुआ मटर। सब्जियाँ आप अपने पसंद से कुछ भी डाल सकते हैं इसमें, जो भी सब्जियाँ आप पसंद करते हैं वो ऐड कर दें। इसके साथ ही मैं यहाँ ऐड कर दूँगी थोड़ा सा हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर, थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। इसके साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा गरम मसाला। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा कस्तूरी मेथी मैं ऐड कर रही हूँ यहाँ पे। सब्जियों को ढककर नहीं पकाएंगे ताकि इसका कलर बरकरार रहे और सब्जियों में थोड़ा सा क्रंचीनेस आना चाहिए, इसलिए सब्जियों को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। इसके साथ ही मैं यहाँ ऐड कर दूँगी थोड़ा सा आमचूर और आमचूर डालने के बाद हम डाल देंगे इसमें बॉईल किया हुआ आलू। आलू डालने के बाद इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे ताकि आलू और सब्जियाँ एक दूसरे के साथ अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं।
और अब हम डाल देंगे इसमें ढेर सारा धनिया पत्ता और अगेन एक बार इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो ये मिक्स हो चुका है। अब हम इसे एक अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और यहाँ एक अलग बर्तन में हम इसे निकाल लेते हैं। जैसे ही ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा, हम इसमें डाल देंगे अब थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसके साथ ही मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ थोड़ा सा बीटरूट। तो इसे मैंने बारीक काट कर और हल्का सा बॉईल कर लिया था क्योंकि मुझे कटलेट को बहुत ज़्यादा रेड नहीं करना था। आप चाहें तो इसे पहले भी डाल सकते हैं। तो बस मुझे इसे अब आप देख सकते हैं थोड़ा सा येलो, थोड़ा सा रेड, थोड़ा सा ग्रीन दिख रहा है, तो ये देखने में थोड़ा अच्छा लगेगा, इसलिए मैंने बीटरूट को बाद में डाला है। और अब हम इसमें डाल देंगे ब्रेड क्रम। अब ब्रेड क्रम डालने के बाद हम इसे एक बार अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे कटलेट का शेप दे लेंगे। तो शेप आप कुछ कोई भी बना सकते हैं। यहाँ मैं सिलेंडर शेप बना रही हूँ, आप चाहें तो गोल भी बना सकते हैं, हार्ट शेप, ट्रायंगल, जो भी आपको पसंद हो आप वो बना सकते हैं। और यहाँ ये बनकर रेडी हो चुका है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप में। तो इसे हम सबसे पहले मैदे का घोल जो हमने बना के रखा था उसमें कोट करेंगे और उसके बाद हम इसमें ब्रेड क्रम के से अच्छी तरह से कोट कर लेंगे, बिल्कुल इस तरह से। ये बहुत ही जल्दी बन जाता है और ऐसे ही बाकी को बनाकर हम रेडी कर लेंगे। और आप चाहें तो इसे फ्रीज में रख कर स्टोर भी कर सकते हैं और जब भी गेस्ट आए और जब भी आपका खाने का मन करे आप उसे फ्राई करके सर्व कर सकते हैं। तो गैस ऑन करके मैंने तेल पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था और अब हम इसमें एक एक करके कटलेट डाल देंगे फ्राई होने के लिए। एक बार में जितने कटलेट कढ़ाई में आएंगे उतना हम डाल देंगे और इसे हल्का हल्का फ्राई होने देंगे। और एक साइड से जब ये अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो हम इसे टर्न करके दूसरे साइड से भी फ्राई कर लेंगे।
तो कटलेट यहाँ फ्राई हो चुका है, काफ़ी इसका कलर काफ़ी चेंज हो गया है, ये गोल्डन ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसे एक एक करके प्लेट में निकाल लेंगे और बिल्कुल इसी तरह से सभी कटलेट को फ्राई करके रेडी कर लेंगे। तो यहाँ मैंने कटलेट को फ्राई करके रेडी कर लिया है। आप इसे सॉस के साथ या हरी चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और झटपट से बनकर रेडी हो जाता है। I hope कि आपको आज की ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ इसे शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड।